नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने channel health tips in Hindi में। और मैं आपकी दोस्त एक बार फिर हाजिर हूँ आपके लिए एक नई जानकारी, एक नई वीडियो के साथ। लेकिन दोस्तों, इस वीडियो को देखने से पहले प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप मेरी हर नई वीडियो से अपडेट होते रहे। दोस्तों, हींग का स्वाद किसे अच्छा नहीं लगता, उसकी तो जो स्मेल है उससे ही अलग पता चल जाता है कि ये जो चीज़ है ये खाने की है। दोस्तों, खाने में हींग डालने से ही उसका जो टेस्ट है वो चेंज हो जाता है। और दोस्तों, हींग एक ऐसी चीज़ है जो खाने में ही नहीं बल्कि उसका इस्तेमाल पेट को साफ करने में भी किया जाता है। दोस्तों, हींग बहुत से जो बीमारियां हैं, रोग हैं, उनको ख़त्म करती है, जैसे कि आपके पुट्ठे और दिमाग की बीमारी, जैसे कि मिर्गी, फालिज, लकवा और भी बहुत सारी जो हमारी माइंड से रिलेटेड बीमारी होती है, उनको ठीक करने में भी हींग का इस्तेमाल काफ़ी किया जाता है। और दोस्तों, हींग का इस्तेमाल करने से आंखों की जो प्रॉब्लम होती है उनमें भी काफ़ी फ़ायदा पहुंचता है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि आपको हींग का जो इस्तेमाल है वो कैसे करना है और आप इसका यूज कैसे करेंगे। दोस्तों, आपको सबसे पहले क्या करना है कि एक गिलास हल्का गुनगुना गर्म पानी लेना है। पानी जो है वो हल्का गुनगुना होना चाहिए, ठंडा पानी नहीं लेना है और ना ही ज़्यादा गर्म। और उसमें एक गेहूं के दाने के बराबर लगभग इतनी मात्रा का, अगर आपके पास पाउडर है तो एक चौथाई चम्मच या उससे भी कम, ये हमें पानी में डालकर मिक्स करना है। ये सिर्फ हमें इतना ही करना है। आप इसको अच्छी तरीके से घोलें, मिक्स करें और फिर इसका जो आपको इसको पीना है वो आपको बैठ कर पीना है। ये चीज़ ध्यान में रखें दोस्तों कि आपको इसका जो सेवन करना है, इसको पीना है, वो बैठ कर पीना है। दोस्तों, इसके सेवन से अगर आपको डायबिटीज़, एसिडिटी, खून की कमी और जो हमारे जॉइंट होते हैं उनमें दर्द की प्रॉब्लम है तो इसका सेवन करने से उन सारी समस्याओं से आपको छुटकारा मिल सकता है। और दोस्तों, अगर आप हर रोज़ हींग का पानी पियेंगे तो आपको काफ़ी हेल्थ वाइज काफ़ी फ़ायदा होगा, क्योंकि हींग में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो हमारे डाइजेशन सिस्टम को ठीक करते हैं। और दोस्तों, सिर्फ इतना ही नहीं, हींग का पानी हमारी हड्डियों और दांतों को भी मजबूत बनाता है। और अगर कोई अस्थमा, अस्थमा का मरीज है तो ये उसके लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। अस्थमा के रोगी भी हर रोज़ हींग के पानी का सेवन कर सकते हैं और अपनी जो उनकी अस्थमा की प्रॉब्लम है, खांसी की प्रॉब्लम है, उसको भी ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, ये तो नेचुरल सी बात है कि आजकल घर में, कि हर घर में ही कोई ना कोई बीमार ज़रूर ही रहता है, फिर चाहे वो डायबिटीज़ हो, एसिडिटी हो, ब्लड प्रेशर हो या फिर हमारे जॉइंट का पेन। और अगर दोस्तों, अगर ऐसे में लोग बीमार पड़ते हैं तो नेचुरल सी ही बात है कि वो जो दवाई लेते हैं वो अंग्रेजी ही दवाई लेते हैं। लेकिन ये बात तो शायद आप सभी जानते होंगे कि अंग्रेजी दवाइयों का ज़्यादा सेवन करना हमारे स्वास्थ्य के लिए काफ़ी ख़तरनाक हो सकता है। जो अंग्रेजी दवाई होती है वो उस टाइम पे हमें लाभ देती है, प्रॉफिट देती है, लेकिन उसके बाद जो उनका रेगुलर इस्तेमाल होता है वो हमारी किडनी पर इफेक्ट करता है। जो हमारी किडनी है ये उसको डैमेज करने लगता है।
और दोस्तों, इसलिए अगर आप चाहें तो इन दवाइयों को छोड़कर इन सभी प्रॉब्लम्स के लिए आप हींग के पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और आप हींग को वैसे भी अपने खाने में भी प्रयोग कर सकते हैं और इससे अपना टेस्ट भी बढ़ा सकते हैं और अपने स्वास्थ्य के लाभ भी पा सकते हैं। और दोस्तों, ये ज़रूरी है कि अगर आप खाना खाना खाने के लिए या इसको पीने के लिए किसी भी तरीके से अगर आप हींग का इस्तेमाल कर रहे हैं तो प्लीज़ उसे एक बार सेक ज़रूर ले, तवे पर या किसी फ्राई पैन में डालकर उसको एक बार भून ज़रूर ले, क्योंकि इससे जो उसका टेक्सचर है वो काफ़ी अच्छा हो जाता है। और वैसे भी दोस्तों, अब तो ठंड हो गई है, सर्दियाँ हैं और आपको सर्दियों में तो हींग का इस्तेमाल करना ही चाहिए, क्योंकि हींग की जो तासीर होती है वो गर्म होती है और इसीलिए ये हमारी बॉडी को अंदर से गर्म रखता है। और जो हमारी आवाज़ है, अगर खराश होती है गले में या हमारी आवाज़ ख़राब होती है तो ये उसको भी सही कर देता है। और दोस्तों, अगर आप हींग का लेप घी या तेल के साथ किसी भी चोट या आपको कोई इन्फेक्शन है, प्रॉब्लम है, उस पर यूज करते हैं इसको मलहम की तरह तेल या घी में मिक्स करने के बाद, तो ये उस पर भी काफ़ी इफेक्ट डालता है, काफ़ी प्रॉफिट होता है उसमें, चोट जल्दी ठीक हो जाती है और वहाँ पर कोई जो हमारा घाव है वो फैलता भी नहीं है। और दोस्तों, अगर आपने हींग को अपने कान में डाला है तो जिन लोगों को कान में आवाज़ नहीं आती है या उनको बहरेपन की प्रॉब्लम है तो उनकी भी प्रॉब्लम दूर हो जाती है। आप इसका इस्तेमाल कान में तेल की तरह या तेल में मिक्स करके डाल सक, डालते हैं, रोज़ाना रेगुलर इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको बहरेपन की जो प्रॉब्लम है वो भी समाप्त हो जाएगी। तो दोस्तों, ये थे जो हमारा हींग है उसको खाने के या पानी में डालकर पीने के लाभ। दोस्तों, आप इसे ट्राई ज़रूर करें, रेगुलरली इसका इस्तेमाल करें। सुबह इसको गुनगुने गर्म पानी में गेहूं के दाने के बराबर डालकर घोलकर बैठ कर पिएं। प्लीज़ ये ध्यान रखें कि आपको इसका सेवन बैठ कर करना है। वैसे भी हमारे जो शास्त्र है, हमारे ग्रंथ है, उनमें खड़े होकर पानी पीना जो है वो मना किया गया है, गलत बताया गया है, क्योंकि कहा जाता है कि अगर खड़े होकर पानी पीते हैं तो जो हमारे घुटने हैं वो इस तरीके से डैमेज होते हैं कि उनका इलाज कोई भी डॉक्टर नहीं कर सकता। तो अगर आप वैसे भी पानी पीते हैं, अपना रोज़मर्रा में पानी पीते हैं, तो प्लीज़ कोशिश करें कि आप बैठकर ही पानी पिए। तो दोस्तों, आपको मेरी ये जानकारी कैसी लगी आप मुझे कमेंट कर ज़रूर बताएं और इस नुस्खे को एक बार ट्राई ज़रूर करें, अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करें, अपने कमेंट मुझे भेजते रहें। मैं जल्दी ही आपके पास एक नई वीडियो, एक नई जानकारी के साथ वापस आती हूँ। तब तक आप अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें और खुश रहें। धन्यवाद।